हाई बच्चों यह है आपका फेवरेट चानल दिवाकर एंड संस टुटोरियल्स मैं हूँ गुरुनाथ दिवाकर इस क्लास में आज हम पढ़ रहे हैं SSRC का पहला चाप्टर रियल नंबर्स तो बच्चों पहला चाप्टर रियल नंबर्स ठीक है बच्चों आपने पढ़ रहे होंगे यह 9th क्लास में आप आलड़ी यह रियल नंबर्स के बारे में पढ़ लिया अब इस क्लास में इसका जादा नौलेज लेंगे तो इसके नौलेज लेने के लिए थोड़ा यह हेडिंग को सुक्ष्म से देखा तो क्या दो शब्द है इसमें पहला है रियल एंड नंबर्स बचों रियल का मतलब आप आप सब हम समझ रहे हैं नंबर्स का मतलब अबको हम समझाना है अब catam तो हम सब को मौलम है Mathematics में नंबर्स जो है यह ए alphabetics ती तरफ number है तो mathematics number नहीं तो math नहीं so number बहुत ज़्यादा important है in mathematics थोड़ा number के बारे में ज़्यादा जानकरी लेने के लिए कोशिश करेंगे तो number है इन number को हम अगर दो part में दो part में डिवाइड किया तो इसमें real number and complex number real number and complex number मौलब पढ़ रहा है दो type हम इसको डिवाइड कर सकते है तो बच्चो पहले इदर आए complex number का मतलब क्या है देखो बच्चो अब this number लिया root minus 1 can we define the number root minus 1 in mathematics it is just impossible लेकिन इसको क्या करते है इसको symbol all लेके इनको explain कर सकते है लेकिन आप लोग इसको P.U.C. first year में एक बड़ा chapter है complex numbers उसमें इसके बारे में जादा जानकरी लेंगे अब इसके बारे में जादा सोचो मत अब इदर आ जाओ इदर है हमारा इस chapter का hero real number तो बच्चो real number इदर देख लिया तो all numbers in mathematics in all numbers except complex numbers other all numbers are real numbers all numbers जो हम mathematics में अभी हम use कर रहे है all numbers और real numbers तो all numbers means what which numbers are all numbers in all numbers कौन कौन सा numbers आते हैं यह सब अब जानकरी लेंगे बच्चो तो real numbers को divide किया इसमें again दो parts हो सकते हैं पहला वाला decimal number decimal number and दूसरा वाला non decimal number non decimal number इसके बार में आप लोगों को already मालूम होगा लेकिन फिर भी थोड़ा जानकरी इसमें दे रहा हूँ है पहला decimal number and non decimal number इदर हम जो use कर रहे हैं वो number है tenth decimal numbers का system है tenth decimal number का system यह क्या है अभी देखो 1.1 अभी लिक रहा हूँ 1.1 decimal point बोल रहे हैं हमें में में इसको क्या कहते है decimal point decimal point के आगे जो है वो decimal places वो decimal place कहते हैं पहला वाला place और दूसरा वाला place और तीसरा वाला place ऐसा decimal places है यह decimal point के जो पीछे है यह numbers है यह numbers को decimal numbers है ये टेंथ डिसिमल नंबर इसका मतलब क्या है देखो अबर अगर ये नंबर को जादा बढ़ लिया जादा बड़ा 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 लेके जाएंगे तो क्या होगा इसा लेते जाएंगे तो बाद में आता है नाइन तो नाइन के जादे आगे चलेंगे तो क्या होगा 10 आते हैं न देखो अब 10 में हम लोग क्या किया 9 था 10 पर आ गया तो हम लोग ने क्या किया ए 1 इधर रख लिया इधर 0 लख लिया है न same way इधर 10 लिखना है तो क्या करेंगे इधर 0 लिखेंगे इधर 1 लिखेंगे अब इनको हम पढ़ेंगे 10 10 इसका मतलब है 9 तक इधर रख सकते हैं आगे ये नंबर प्रमोशन होते हैं ये स्थान पर आते हैं means 10 नंबर तक इधर रख सकते हैं 10 नंबर आ गया तो इसको प्रमोशन देते हैं अब इसको हम पढ़ेंगे 10 इस सिस्टिम्स को हम कहते हैं 10 decimal numbers इधर भी ऐसा है बचो यह decimal point है यह भी 9 तक लिख सकते हैं अब अगर 10 आ गया तो क्या होते करते हैं इधर 0 लिखते हैं इधर 1 लिखते हैं अब इसका 11 यह स्थान पर भी ऐसा है अगर 9 तक इधर लिख लिया तो बाद में 10 आ गया तो इधर 0 लिखते हैं इधर 1 लिखते हैं ऐसा all numbers प्रमोट हो जाते हैं 10 number तक इस सिस्टम को हम लोग कहते हैं 10th decimal system तो हम लोग अभी यूज़ कर रहे हैं यह 10th decimal number का system है यह 10th decimal number में दो टाइप बना दिया है decimal numbers and non decimal numbers देखो बच्चो अब 1.2, 1.34, 1.345 these are all decimal numbers because decimal points है इधर decimal points के आगे decimal places में numbers है इधर इसलिए this type numbers we are calling them as decimal numbers अगर यह देखो 1,2,3,4 these are also numbers लेकिन इसमें decimal points नहीं है decimal places नहीं है यह round numbers है एक, दो, तीन, चार, all are not having any decimal places so this type of numbers को हम लोग कहते हैं non decimal numbers non decimal numbers और इसको भी हम कहते हैं integers, these all numbers को हम लोग कहते हैं integers, non decimal numbers और integers, so अब आते हैं पहले decimal numbers को तोड़ा जानकारी लेंगे जो, इदर हम लोग decimal numbers में तीन पार्ट करते हैं, again तीन भाग करते हैं इसमें पहला वाला है, terminate number और terminating number इसके बारे में जानकारी लेंगे थोड़ा terminate और terminating का मतलब समस्थे हैं लोगों, बच्चों, terminate इसका grammatical meaning है end करना, finish करना, तो उदर तक उसका parts end होते हैं, वो कहने के लिए हम लोग use करते हैं terminate, terminate means यह मुक्ताय हो गया है, यह finish हो गया है, यह end हो गया है, इसका मतलब है, तो इधर terminate number का मतलब क्या है, देखो बच्चों, अगर हम division करते हैं, पांच को 2 से division करते हैं इता समझो, कहवाते हैं, तो 2 सार 4, 1 रहेगा है, यह 1 को इससे divide नहीं कर सकते हैं, इसलिए point लिया है उदर, यह हो गया है 10, so, 2, 5, 10, so, reminder हो गया है 0, आगे उसको divide कर सकते हैं बच्चों, बिल्कुल नहीं है न, इधर तो यह procedure finish हो गया है, मतलब 2.5 से आगे हम कुछ भी नहीं लिख सकते हैं इतर, यह number इधर finish हो गया है, means, 5 को 2 से divide किया, तो आने वाला quotient 2.5, इसका मतलब इसको आगे हम नहीं लिख सकते हैं, 2.5, we have finished here, so, this type of numbers, we are calling it as terminating numbers, 2.5 जैसा, 3.1 जैसा, this type of number, we are calling them as terminating number, terminating, आगे वो नहीं बढ़ा सकते हम लोग इसको, इसका, इस type of number, terminating number, दिन आगे आते हैं लोगों, बच्चों, next part is, अगर terminate पहला part है, तो दूसरा part, naturally, it should be non-terminating, non-terminating, यह पूरा हो, नहीं हो गया बच्चों, non-terminating, but repeating, और repeating के बदले, हम लोग इसको यूज करते हैं, रेकरिंग, रेकरिंग, non-terminating, repeating, और non-terminating, रेकरिंग, इसका मतलब क्या है, अभी फईू, टू से डिवाइड किया, अम करेंगे फईू को त्री से डिवाइड करेंगे, क्या होते हैं, त्री वन जार त्री, टू रह गया है, पॉइंट लिया, बीस हो गया है, तो, शिक्स जार, येटीन, अगें, येर, टू आ गया है, फिर से जिरो लिया, शिक्स, येटीन, अगें, टू आ गया है, तो, डिवाइड, डिवाइड करके जाओ, आप लोग देखेंगे, आर, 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 जैसा नंबर, रिपीट होते ही रहते हैं, ये फिनिश नहीं होते हैं, सुभा से, शाम तक उसको डिवाइड करो, शिक्स आते ही रहते हैं, मतलब ये नॉन टर्मिनेटिंग, टर्मिनेट नहीं होते हैं, एड, रिपीटिंग, शिक्स इस रिपीटिंग ये, बार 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 रिपीट हो रहा है, जो, इस टैप आप आप नंबर्स, हिये, 5 बाइड हो गया है, 2.5, यान्य ये तर्मिनेट नंबर, यह 5 by 3 हो गया है non-terminating number, यह देते है 1.666 आगे, so this type of non-terminating and the same number is repeating, this type of numbers हम लोग कहते हैं, mathematics में कहते हैं, non-terminating and repeating or non-terminating recurring number, तो बच्चों, third part को आप समझ रहे होंगे, आप लोग खुद कह सकते हैं, वो क्या है, non-terminating तो है है, just like here repeating, here it should be non-repeating, yes बच्चों, non-terminating and non-repeating or non-recurring, इसके लिए बहुत अच्छा उदाहरण बच्चों, pie, देखो, यह pie को हम लोग कहते हैं, 22 by 7, यह divide करके देखो, 22 by 7, यह divide करके देखो, 3.142 आगे, अलग-अलग number आते जाते हैं, just you have seen here, 6 is repeating, but here अब divide किया, तो कितना भी देर divide करो, अलग-अलग number आते ही जाते हैं, same number repeat नहीं होते हैं इदर, अब आप चाहिए तो इसको divide करके देखो, 142 आगे, अलग-अलग number आते ही जाते हैं, this type of numbers, non-terminating, terminate तो नहीं हो रहा है, इसके साथ, यह numbers repeating भी नहीं हो रहा है, this type of number, we are calling them as non-terminating, non-repeating, and also non-recurring, non-recurring और non-repeating numbers, तो बच्चो इदर आते हैं, इसको हम लोग कहते हैं, integers, हम लोग मालूम है, हम लोगों को मालूम है, अगर आप number line लिया, इसमें जो numbers आते हैं, 0, 1, 2, 3, 4, and इदर आते हैं, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, यह numbers, जो हम number line में लिख रहे हैं, यह numbers हम कहते हैं, integers, और non-decimal numbers, इदर देख लिया हैं, तो तीन टाइप का number हम देख रहे हैं, पहले वाला, non-negative numbers, positive numbers, 1, 2, 3, 4, these are all positive numbers, second वाला 0, यह positive भी नहीं है, negative भी नहीं है, बीच में है, यह हम positive भी नहीं कह सकते हैं, इसको negative भी हम नहीं कह सकते हैं, ऐसा वाला neutral number है, इदर 0, and third type वाला negative numbers, तीन टाइप का number हम divide कर सकते हैं, यह पहले numbers जो हैं, वाला भी integers हैं, लेकिन उन integers को हम लोग कहते हैं, positive integers, positive integers, दिन इसको कहते हैं, zero integer, not positive, not negative, zero को हम कहते हैं, zero integers, integer, not integers, because यह ओली single है, so zero integer, और यह है, बिल्कुल अब ट्रेट सोच रहे हैं, यह है negative integer, negative integer, positive integer, zero integer, and negative integer, so बचों, यह तीन टाइप को हो गया है, इसको यह तीन टाइप को, again, two types में divide करते हैं, यह जो integers है, positive integers, and zero integer, यह दोनों मिल के हम कहते हैं, whole number, whole number, याने, positive integers को, add किया zero, वो all numbers हो गया है, whole numbers, यह whole number, zero, one, two, three, four, whole numbers है, सिर्फ one, two, three, four लिया तो वो positive integer है, and देख लिया तो all, all our integers, ऐसा इसको divide किया, तो इदर आ गया तो, देखो बचों, इन दोनों types को हम कहते हैं, यह numbers को देखो, एक ऐसा है, five by two, these numbers are in fractions है, five by three, इनको हम convert किया, तो होते हैं, decimal numbers होते हैं, so fraction में जो है, वो decimal numbers है, so these are decimal numbers, इसलिए, these are in fraction, so this type of fraction number को, हम कहते हैं, rational numbers, rational numbers, बिल्कुल सही है बचों, यह पर rational number हो गया है, this type of number को, हम कहते हैं, irrational number, irrational number, यह irrational number जो है, वो non-recurring, and non-terminating number जो है, वो irrational number है, terminating number, and non-terminating recurring number जो है, वो rational numbers है, समझने बचों, rational numbers, irrational numbers, negative integers, positive integers, whole numbers, these are all the numbers, that we are using, now in mathematics, and आप लोग जो अभी तक, study कर रहे हैं, सिर्फ इतना number को, आप study कर रहे हैं, अब इन नंबर को, यह positive number जो, positive integers जो कहते हैं हम लोग, यह positive integer इसको, और एक नाम है, इसको natural number भी हम कहते हैं, natural number, इसको और एक नाम है, इसको natural number हम कहते हैं, देखो बचो, यह natural number का मतलब, इसके नाम में ही, इसका मतलब है, natural, यहने, अभी आप जो count कर रहे हैं, count करना होगा, समझो, आप count करना होगा, तो कौन सा number यूज़ करते हैं हैं, एक से शुरू करते हैं, एक, दो, तीन, चार, कोई आदमी, आपने देख लिया, कोई आदमी, 0, 1, 2, 3, 4, ऐसा number, counting में शुरू कर सकता है, क्या, 0 पहले लेता है, क्या हो, नहीं है न, एक, दो, तीन, चार, 1, 2, 3, 4, ऐसा, हम लोग, number लेते हैं, जो counting वक्त, naturally हम जो count कर रहे हैं, उसमें, इस, इस, पोजिटिव इंटिजर्स, ओनली हम लोग, यूज करते हैं, दो, इस type of, जो naturally counting करने के लिए, जो use होते हैं, इस type numbers, और, पोजिटिव इंटिजर्स, और, नैचिरल numbers, भी, कहलाता है, So, these are the numbers, हम एक-एक का definition लेते हैं, आप लोग, हमेरा साथ, मेरा साथ, इस definitions लेते जाओं, So, पहला वाला, decimal number, जो decimal point है, वो number, we are calling it as decimal numbers, and non-decimal numbers, जो decimal numbers, points नहीं है, उसको हम कहते हैं, non-decimal number, तो हम लोग definition पे आते हैं, पहले, whole number, whole number, बच्चो ऐसा करते हैं, हम लोग पहले, integer से सुरू होते हैं, आइस तो, definition, easy से यार रख सकते हैं, पहले, integer का definition लेते हैं, integer का मतलब क्या है, ठीक है बच्चो पहले, real number का definition लेंगे, real number, what is real number, इसका definition लेंगे हैं, नाच्रली, real numbers, और तोस numbers, वीच अर इंकुडेट, टर्मिनेटिंग लंबर्स, नों तर्मिनेटिंग लंबर्स, बोनों मिल्के, राशनल लंबर्स, रियल नंबर्स और तोस लंबर्स, which are included by rational number, irrational number, whole number and अब चाहे तो natural number भी इसमें ले सकते हैं नहीं तो whole number लिया तो natural number उसमें आते हैं So, definition है, real number is that number which is included by rational number, irrational number, whole number and natural number Example तो है, all these are example for real numbers नहुँ आते हैं, integers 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 जो है, all numbers इसमें इंकूरिद है Negative integers, Positive integers, Whole Number So, whole number, हम जो कहते हैं Whole number, including negative number are calling as integers So, integers का definitions है Included, whole numbers, including negative numbers we are calling them as integers Then, बच्चों आते हैं Rational number Rational number देखो बच्चों, rational number अब खेह दिया तो हम हमारे आंखे के सामने एक number आते हैं Just like a fraction number आते हैं है ना So, this number को हम ये symbol में रखती है तो इसको P by Q type रख सकते हैं Symbol में ये भी fraction हैं So, rational number को हम define कर सकते हैं The number which can represent in the form of P by Q P by Q Where P and Q are integers But the condition is Q should not be 0 Q should not be 0 Here अब 0 हो गया तो rational number का मतलब भी नहीं रह गया है It should not be 0 That is the condition here So, when you are writing the definition of rational numbers पहले वाले ये है वो numbers Rational numbers should be in the form of P by Q And those P by Q should be integers All these numbers They should be integers And Q should not be equal to 0 This condition you should represent कर मा चाहे है When you are defining the rational number याद रखे बच्चो ये भहुत इंपोर्टन है Q should not be 0 At any cost in the rational number तो बच्चो अब आते हैं Define करने के लिए जो है Non Sorry Irrational number Sorry Irrational number Irrational number तो बच्चो Irrational number हम कह सकते हैं जो number Non-terminating And non-recurring All these numbers Are irrational numbers So definitions होते हैं Irrational numbers Are those numbers Which are non-terminating And non-recurring Or non-repeating numbers Example तो पाई बहुत अच्चा example है For irrational number तो अब आते हैं Natural number अब आते हैं Natural number अब आप ये डिफाइन कर सकते हैं All positive integers Are natural numbers All positive integers Are natural numbers अगर आप All positive integers कह दिया तो इसमें 0 नहीं आते हैं क्योंके क्योंके 0 is not positive And 0 is not negative So 0 इसमें नहीं आते हैं So all positive integers All positive integers आपके दिया तो उस section में Number जो आते हैं वो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसा भी definition कर सकते हैं और दूसरा definition भी हम इसमें लिख सकते हैं जो naturally count करने के लिए यूज करते हैं वो natural number से So definitions है Naturally counting numbers और natural numbers First definition All positive integers are natural numbers Second definition All naturally counting numbers are natural numbers तो हम लोग आते हैं बच्चों Whole number का definition के लिए अब आप यह बोल सकते हैं Whole number का definition Natural number including zero Natural number including zero is called whole number यह सब आपको previous knowledge के लिए बच्चों अब समझ गया real number का मतलब क्या है real number का मतलब यह सब number मिलके हो गया है real number अब हम आगे जाते हैं actually हम अभी इस चाप्टर में entry हो रहे हैं अब इस चाप्टर में अब हम लोग enter कर रहे हैं जो एंट्री करने के पहले हम लोग एक small concept को repeat करते हैं आप लोग मालूम है उस concept को और हम थोड़ा उसका explanation करते हैं यदर आप लोग मालूम है HCF अब समझ गए होंगे HCF का detail है highest common factor हाइस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब है smallest power product of smallest power of positive integers common in given numbers याने 5 and 6 दो number लिया अगर आपने इन दोनों को HCF लेना चाहते है तो पहले इनका prime factors को निकालना होगा आपको मालूम है prime factors इसका prime factors है 1 and 5 इसका prime factors है 1 6 2 and 6 बच्चो थेहरो इसमें हम 5 नहीं ले सकते हैं कि इसमें HCF नहीं है अगर 4 ले आते हो इसका prime factor है 1, 2 1, 2 and 4 तो बच्चो इस दो इन दोनों का पहले 5 and 6 में common factors ही नहीं है तो हम लोग HCF नहीं ढूंड सकते हैं उन दोनों नंबर में HCF है वो है एक only इदर ही एक था इदर ही एक है तो HCF है एक उदर लेकिन इदर तो देख लिया तो 4 and 6 4 and 6 इन दोनों में common factors कितना है दो common factors है 2 is common factor here इसका power है 1, here इसका power है 1 so 2 is the HCF of 4 and 6 so इसको define करते है smallest power of common factors in these two numbers production product product of smallest power of common numbers common factors in given two numbers this type of number we are calling them as HCF of given these two numbers ये लोग आपको मालम है फिर भी हम क्री नोलज के लिए उसको बोल दिया so HCF का मालम है HCF का मतलब है smallest power common factor का product so अब HCF के बारे में मालम हो गया है तो हम एक नया concept पर नजर डालते हैं आबि नया concept ईबिगर नया कंसर हो नया कंसर पर युशिस्य। नया कंसर पर युशिस्य। डिवीजन अल्गारिद्म इसको ऐसा है क्या सकते हैं यूक्लिट्स डिवीजन लेमा यूक्लिट्स डिवीजन लेमा अल्गार्थ तो बच्चों यूक्लिट्स ये तो एक मैथमेटिसियन का नाम है डिवीजन आप समझते हैं यह तो मैथमेटिक्स में कॉमन है अब है नया वर्ड आगया है यह तो लेमा अगर आप लेमा वर्ड का मीनिंग समझ रहे हैं तो समझो बच्चों आपको मालम होगा यूक्लिट्स डिविजन लेमा क्या है तो लेमा कि यह है जो प्रूवर्ण स्टेटमेंट को हम यूज करते हैं एक नया स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए प्रूड स्टेट्मेंट यूजर फॉर प्रूविंग इन्यू स्टेट्मेंट तैप आफ एक क्रिया है तैप आफ एक सिस्टिम है उसको हम कहते हैं लेम्भा एक डिक्ट्नरी मीनिंग है इसका अब वह आलरी जो यूजर है उसका यूज करके हम अगेन यह नीव वाला प्रूव करते हैं दिस टैप आफ प्रसजर को हम कहते हैं लेम्भा सो हीर भी यूक्लिट ने क्या किया आल्रडी हम लोग जो पूर्ड है उसका यूज करके ये नियू वाला उन्हें उन्हें प्रूव किया सो उसको कहते हैं हम लोग यूक्लिट्स डिविजन लेमहा तो बच्चों आपको कन्फिस हो गए होंगे ये प्रूड वाला और ये निया वाला ये क्या है तो बच्चों हम लोग एक लांग डिविजन का एक्जामपल लेते हैं तो एक्स्प्लें करेक्ट्ली दिविजन लेमहा तो हेर तू फोर जार तू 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 जार फोर ये हैं वान तो ये क्याते है तू इसको क्याते है रिमांडर एह है रिमांडर इधर क्या है फईू ये दिया हुआ नमबर है एंड इसको दो से डिवाइड करना ये भी दिया हुआ नमबर है ये दोनों गिवन नमबर्स by that we are finding these two numbers ये तो कोशन ये तो रिमांडर इस दिविजन को हम ऐसा है लिख सकते हैं जैसे फईू इजकोल टू टू जो गिवन नमबर है इंटू जो कोशन्ट है उसको मटिप्ले करना इसके मटिप्ले करने के बाव जो रहते हैं वो रिमांडर रहे हैं इसको याड़ करना तो ये डिविजन को हम इस तरफ पुट कर सकते हैं अगर इसको एक सिंबॉल दिया तो ये दो नमबर है गिवन नमबर्स अगर ढिवन नमबर्स को ए और बी टो गिवन नमबर्स ए और बी टो गिवन नमबर्स ए these two numbers we are getting two and one so these two numbers exist another scope P kee diya is cool architecte or q and architecte is go q and is go reminder for architecte quotient it's the q reminder in the architecte they exist these two numbers use q and r and satisfying satisfying the condition satisfying the condition that is a equal to b into q plus r a b are given numbers these two are given numbers a and b multiplication with q with quotient and addition of reminder are this type of condition if fulfill kar sakte hai then is go kehti hai yuklids ka phela wala theorem one point one theorem one point one so this system this statement ko hum yuklids ka division lemma kehti hai so that are the current system ah to help bacho he question are are you my other mind me yes I could do the truth statement a division many to prove हो गया है प्रूब है अलड़ी इस प्रूड इसमें यूक्लिट्स आगे क्या फाइंड लिया इसमें नयां वाला क्या है यह पुराना वाला है डिविजन तो है वो डिविजन को ऐसा लिख दिया तो नयां वाला क्या है इसमें तो बच्चों इधर यह पॉइंट है तो समझन के लिए what is Euclid's Lemha. तो बच्छो समझो Euclid's Lemha is nothing but A is equal to B into Q plus R. गिवन two numbers, in these two numbers which one बड़ा वाला है, बिगर वन we have to take it as A and smaller वाला we have to take it as B. अगर आपको फायू and 2 दिया फायू and 2 दो नमबर दिया, इसमें बड़ा वाला फायू है उसको ये, we have to take it as A and छोटा वाला जो है, we have to take it as B. So these two given numbers should do Q and R, that means 2 and 1. Okay, this systems को लेते हुए, नया वाला क्या मालूम हो गया है? उसके बारे में हम लोग सोचते हैं, by explaining the example which is already given in your textbook, बच्चो. अलड़ी, in your textbook, he had given it. So he had given that, एक एक एग्जाम्पल दिया है उसको ने, उसने, एक सेलर, येग्स का बास्केट लेके जा रहा है, और एक नया वाला आके, वो येग्स बास्केट को येग्स बास्केट लेके जा रहा है, और एक नया वाला आके, इस्टर्ब किया, तो वो येग्स बास्केट जो है, और गिर गया।। तो आपको मलूं है बच्चो, येग्स बास्केट येग्स बास्केट बास्केट तो गिर गया होंगे, तो क्या हो सकते हैं। नैचरली सम एग्स तो डैमेज हो गए होंगे तो वो जो डिस्टर्ड करने वाला जो आदमी है वो सेलर को पूछते हैं सेलर आपका कितना एग्स डैमेज हो गया है तो वो सेलर ने आंसर देते हैं इफ कॉंटिंग इफ कॉंटिंग इफ कॉंटिंग इन पेर विल रिमें वान इस स्टेट्मेंट टा मीलिंग मालूं हो गया बच्चों यह मतलब है इफ कॉंटिंग इन पेर पेर मिन्स दो इस कॉंटिंग इन पेर देन विल रिमेंट सब कॉंटिंग होने के बाद एक रिमें होता है means दो हम एक बार नहीं ले सकते हैं सो एक रह गा है उनको नहीं ले सकते हैं ऐसा ही छोड़ना होगा इसको रिमेंग एक फर ईग्जंपल फैयू एक्स हर देर इन दर बसकेट समझा बच्चों फैयू एक बार तू एक्स लिया तो थीन रह गया दूसरे बार टू एक लिया तो एक रहे गया तो इस कोंटिंग इन पेर वन विल रिमें इस तैप आप स्टेटमेंट इस गिविए विएव तो इमेजिन गार टू टू एक बार लिया तो बाद में एक रहे गया है आप इसको लिखते हैं यह इसकोल टू टू इंटू एक सेग, कितना एक है हम इदर फ़ाय में टू सेट हो गया है द ही सेट हो गया है, प्रे लेक filter हो गया है अ करे गया है, इसको हम लए सकते हैं, 2 इंटु प्लास आप दो क्युंके अप यह लिगा है as 5 so 5 में 2 का 2 बार हो गया है 2 2 0 4 plus 1 it becomes 5 5 एग है इसका मतलब हो गया है हम लोग नहीं जानते कितना एग है इसमें हम लोग सिर्फ इतना जानते हैं एक बार 2 एग वो ले रहा है so इसलिए ये 2 हम confirmly नहीं कह सकते इसलिए उसको लेते हैं यानि 2 into x मतलब 2 x plus 1 ये नमबर कौन सा है मालूम नहीं इसको ये लेते so ये हो गया है 2 into x plus 1 ये x कोई integer है so इस स्टेटमेंट को अगर ये नहीं तो और ये एक स्टेटमेंट दिया है वोनों नहीं if counting in 3 will remain 2 so ये इसको टू ये 2 हम कौन कर रहे थे पेर्स इदर हम 3 so it becomes 3 into number कौन सा भी हो y plus रहे गा है 2 3y plus 2 आगे if counting in 4 will be remain 3 so इसको हम लिख सकते हैं y equal to 4 z plus 3 इदर हम बार बार ये number चेंज कर रहे हैं इसका मतलब है numbers अलग होगा इदर ये same numbers नहीं हो सकते हैं इदर 3 into कितना pairs होते हैं मालूम नहीं 2 numbers लिया तो number of pairs अलग 3 eggs लिया तो number of pairs अलग number of sets अलग एक बार 4 eggs लिया तो number of sets अलग होते हैं इसलिए हम लोग इसको बार बार चेंज कर रहे हैं बच्चों अभी if counting in 5 will remain 4 so a is equal to 5 into u plus 4 same way 6 so it becomes 5 5 remains 6v plus 5 lastly वो कैते हैं if counting in 7 remains 6 so यह हो गया है sorry remains 6 not यह कहता है remains nothing if 7 एक बार लिया तो set होने के बाद कितना set होते हैं मालूम ने set होने के बाद last में कोई number नहीं रहते है जीरो होते हैं so यह भी हम लिख सकते हैं 70 plus 0 क्योंकि last में 0 नहीं है तो बच्चों और एक statement वो देता है वो बास्केट सिर्फ 150 एक्स को वो बास्केट में हम लोग 150 एक्स रख सकते हैं इसका capacity जो है वो 150 150 एक्स we can put in that basket इसका capacity उतना ही है so इसका मतलब क्या हो गए है हमारा a should be a should be smaller or equal 150 है ना बच्चों smaller or equal 150 के कम से भी number हो सकते हैं और 150 भी हो सकते हैं so अब a रह गया है 150 और बिलो अब तो given number b है b हमको हम ले रहा है 2, 3, 4, 5, 6, 7 b numbers 2, 3, 4, 5, and 6, and 7 अब तो reminder होते है 1, 2, 3, 4, 0 also reminder lost भी 0 होते है and our quotient number जो है वो अलग-अलग हो सकते है so this example उन्हें दिया है so last पर इसका लेमहा पर लिख दिया तो a is equal to b q प्लस 0 इसको रिखते है तो ऐसा हो गया है so देखो बच्चों ये बार-बार a change हो गया है lost में 0 आते हैं कब ए रिमाइंडर 0 होते है तब ये बी वाला जो नंबर है ये नंबर given to number का ये cf होते है जो given b नंबर देखो बच्चों ये प्रोसिजर में अब जो पहले गिया था a and b ये नंबर change होते है इदर बाद में गिवन नंबर नहीं आते हैं ये अलग नंबर आते हैं इदर ये जो अलग नंबर आते हैं 20 स्थान पर वो नंबर always this two number का hcf होते है ये ही नया है जो euclidz ने फॉंड किया euclidz ने शो दिया euclidz ने प्रूव किया so लेमा क्यों कहते है इसको division वाला पूड statement है वो वो division वाला prude statement लेके उन्होंने अलग statement बना दिया जो है कब r0 होते हैं तब ये b वाला जो नंबर है वो नंबर इन दोनों का hcf हाइस्ट common factor होंगे तो इसको हम कहते है यूक्लिट्स division लेमा तो बच्चों इधर हमको मालूम है इधर आपको थोड़ा confuse हो गए होंगे ये b कैसा अलग होते हैं ये b a b कैसे अलग होते हैं ये 0 कैसे आते हैं इसका तकलिफ आपको हो गए होंगे don't worry बच्चों यही point है हम लोग इस chapter में जो solve करते हैं यही point ये number phone ये दो number देते हैं ये number phone करना कब जिरो आते हैं यही एक procedure है we are solving in this chapter अब आपका नजर correct point पर आ गया है तो हम समझते हैं बच्चों मैं समझता हूँ जो आप इधर तक दो explain किया आपको समझ गए होंगे तो अब देखते हैं ये B कैसे change होगते हैं ये 0 कैसे आते हैं ये क्या नाटक है देखेंगे एक एक एक्जाम्पल लेके हम इसको explain करते हैं बच्चों समझो अगर दो नंबर दिया आपको एक क्वेश्चन जाए ये लाग तो एक करते हैं ये सबस्चन पिरते हैं ये ये स्टिज्ड्ड म्यम्यृ पट्योँ अए लम्यृ लम्यृ to find hcf of 12576 and 4052 this is the question this type of question you are getting in your textbook in your examination this type of example examples on this real number chapter in this section you could solve for them section to the show saw look at this we have already given you two numbers which we have given you should be this so here we we keep a 12576 so naturally b which is 4052 now we use lemha we use formula b into q plus r naturally given number a and b are these two numbers we have to take 12576 equal to b के स्थान पर आते हैं 4052 into अब हम क्यों को क्यों को व्यालू करना पड़ता है मालूम होना पड़ता है ढूनना पड़ता है उसको देखो बच्चों इस नंबर को और एक नंबर से मल्टिप्लाइ किया है दैट नंबर जो मल्टिप्लाइड जो रिजर्ट आते हैं वो नंबर शुडब जो भी 12,576 और बिलो देन इस नंबर होना चाहिए तो हमको मालूम है हम लोगों को मालूम है बेचों 4052 से कोई नंबर मल्टिप्लाइड किया तो दिस नंबर तो बिलकुल नहीं आ सकते तो दिस नंबर तो नहीं आ सकते हैं तो सेकंड ऑप्शन है इससे कम नंबर आना चाहिए नजदिक नंबर होना चाहिए तो देखों बच्छों जस्ट पर कॉमन संस वाट्स देखों नंबर वहाँ तो मुल्टिप्लाइड विध दिस हो गया है तो थ तो इन अजड़िक नंबर विध गया हैं अब हम इसको थी से मल्τιप्लाइ और यह हो गया है 3 इंटो 2 ऑच सिर अगयं and last number पर आजाए this number 4 into 3 multiply किया you should not be greater than 12,000 ये तो मैं में रखना चाहिए this two multiplication should not be greater than 12,000 so it is 4 into 3 it will become 12,000 equal हो गया है not more than 12,000 so इदर हम 5 को multiply किया next number 0 को multiply किया 0 ही हो गया है 5 त्रीजा 15 तो हो गया है ये number should be less than this और very nearest to this number because if you take it as 4 4 into 4s are it becomes 16 this number is this number is greater than this number naturally it becomes 16,000 हो गया है so 4 से हम नहीं multiply कर सकते हैं तो ट्राइ करेंगे 3 से multiply करके क्या number आपको मिलते है 4,052 into 3 3,2,06 15 and 12 देखको बच्च ये नंबर हो गया है 12,156 हमारा नंबर है 12,576 so this is this is the nearest number in this serial तो portion हम फोन ले अब हम पता करना है R R का value इदर क्या हो सकता है simple अगर this number में this number आप subtract किया तो आपको R मिल सकता है so 12,576 minus 12,156 this number जो multiply पर आते हैं वो number को this में subtract करने रहे है so 6,6 इदर 2 रह गया है 4 and हो गया है 0 0 so we have to add here 4 2 0 देखो बच्चो 4,552 into 3 हो गया है 12,156 so इसको 420 add किया तो हो गया है ये नमबर ये तो उकलिट्स का लेम हो गया है so what was condition it should be 0 it should be 0 then only this becomes HCF of this number here what is our question we have to find the HCF of these two numbers these two numbers HCF we have to find according to Euclid's if it is 0 then only this is HCF here it is not 0 automatically this is not the HCF of these two numbers तो क्या करना चाहिए हम आगे बढ़ना चाहिए कैसे आगे बढ़ना है इदर तो next step के लिए these two numbers are important here because this is the reminder and this is the given number these two numbers are important here so we have to take these two numbers now when you are taking these two numbers automatically जो already I told the condition बड़ा वाला जो है वो शुद भी ये होगा इसमें बड़ा वाला है 4052 एं छोटा वाला है वो भी होगा 420 again we have to find q so in the same way we have to find very nearest number to this number so देखो बच्चो ये तो 4000 है ये 400 है ये तो 4000 है ये तो 400 है ये 400 को यनी number से multiply किया वो रिजर्ट नंबर शुद बी nearest to this number ये 4,000 ये 400 ये 40,000 4,000 स्टाट किया बच्चो ये बड़ा वाला ही होना चाहिए 400 and 4,000 के बीच में difference बहुत है इस नंबर को इस नंबर को इस नंबर को इस नंबर से नजदीक लाना है so what number we have to multiply अगर 4,000 40 होते है 4,000 होते हैं है न बच्चो 4,000 4,000 होते हैं जो हम होना चाहिए लेकिन समझो बच्चो 10 लिया तो ये नंबर होते है 4,200 ये है 4,052 इसका मतलब 10 से हम नहीं multiply कर सकते हैं because it will become greater than this number we have to take nearest number so 10 leaving we are 10 then we are coming inter side though we can take it as 9 try करेंगे याभी ये number अने वाला या नहीं 9 0s are 0 9 2s are 18 and 1 9 4s are 36 and it is 31 it becomes 37 37 so ये हो गया 3780 we have to multiply मालु हो गया 420 into 9 9 2s 9 0s are 9 18 3780 which is very nearest number to this number in this serial आगे लिया तो 10 होते हैं ये number 10 होते हैं 10 से मल्टिप्लाइ किया तो उसको जादा होते हैं इसके लिया यही number very nearest number to this number and now we have to find the reminder here तो reminder फोन करने के लिए पता करने के लिए हम लोग subtract करना पड़ता है 3780 से it is 2 एक लिया तो 15 हो गया है 15 में 8 subtract किया तो ये हो गया है 7 and here 10 हो ये है 244 जीरो 4 तो subtract किया तो 4 में 10 में 8 मैं इस किया तो 2 2 so it becomes we have to add 272 so इसका मतलब है this number को 9 से मुटिप्लाई किया and 272 add किया तो हम we are getting 4052 so again देखो 0 तो नहीं आ गया है लेकिन देखो बच्चो इदर इदर B का वैलू चेंज हो गया है पहला वाला क्या दिया था B as 4052 दिया था इदर B हो गया है 420 इसका मतलब B का वैलू चेंज हो रहा है A का वैलू भी चेंज हो रहा है So, हम लोग सोच रहेते हैं, B कैसे change होते हैं, ऐसा B बार बार change होते हैं, जो number A कैसा change होते हैं, उसके साथ B भी change होते जाएंगे. अब तो, follow again कना, जो R should be 0, till that we have to continue the procedure, this is the condition of Euclid's, then only you are getting HCF of these two numbers. And जो problem हमें दिया है, we have to find HCF. So, to find the HCF, we have to continue up to 0, R equal to 0. So, again, we are continuing, here again we have to take these two numbers, in these two numbers, 420 is a bigger one, so it should be A होगा इदर. And it is the smallest number, it becomes B, 272, into Q, again we have to find. So, again, general knowledge, use करो, करके देखो बच्चों, यह है 272, और यह है 420. अगर आप minimum 2 से इसको multiply किया, तो क्या हो सकता है, 224 हो गया है, यह 72 अपने multiply किया, again यह बड़ा वाला हो गया है, यह 500 के उपर होते हैं यह number. हमारा number है 420, अगर आपने 2 से multiply किया, यह बड़ा से जादा बिग नमबर इदर आ सकते हैं. So, 2 से हम multiply नहीं कर सकते हैं. So, 2 का small number है, 2 से small number है, 1. So, we have to multiply with 1 only here. So, it should be 1. Any number if you multiply with 1, the same number is the result. So, 270 is the result. So, we have to subtract 272 from 420 here. So, अगर आपने सब्स्ट्राइक किया, तो क्या होते हैं? 420 minus 272. So, this is 8, and this is 4, and this is 1. 148. So, here we have to add 148. 272 plus 148, it becomes 420. Again, R is not 0. So, we have to continue. So, बिगर वाला यह हो गया है. Is equal to 148, B हो गया है. अगर, again we have to multiply with Q, we have to find the value of Q again. So, here also see, बच्चों, 148. अगर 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 आपने 2 से multiply किया, तो क्या होते हैं? 2, 4208. 280 से जादा नंबर हमको मिल सकते हैं. लेकिन हमारा नंबर है 272. So, इसको 2 से multiply किया, तो बड़ा वाला नंबर हमको मिल सकते हैं. वो हमको नहीं चाहिए. छोटा वाला होना चाहिए, और नजदिक होना चाहिए. At least 2 से multiply किया तो भी, हम लोग इससे टोटा वाला नंबर नहीं ले सकते हैं. तो हमारा option रह गया है, only multiply with 1 again. So, again इसका multiplication हो गया है 148. Those result 148, we have to subtract from 272. 272 minus 148. So, it's become 24. इसका मतलब क्या हो गया है? अगर आप 148, 1 से multiply करके, उस result को 25 एड़ किया, हम लोग गिटिंग 272. Again, it is not 0. But one तो, one thing तो, हम मालूम पढ़ रहा है, पहले वाला था 4.20, अब हो गया है 24. Means, number slowly reduce हो रहा है. अईसा ही गये तो, last में, यह 0 हो सकते हैं. So, अब लेना है, 148 जो बड़ा है, उसको यह लेना है. जो छोटे वाला 24 है, उसको भी लेना है. अब हमको multiply करना पड़ता है, again, एक numbers. ओके, अगर 2 लिया इधर, तो क्या होते हैं? 44. So, यह बहुत चोटे वाला हो रहा है. अगर आपने 4 लिया, 4, 2, 0, 8, 88 हो सकता है. यह भी बहुत चोटे वाला हो गया है. तो 5 से multiply किया, क्यूंके 5, 2s are 10, 1 आते हैं, lost. And 5, 4s are 20, इधर 48 है. So, this number should be very near to this. Because, if आप 6 लिया, तो क्या हो सकता है? 6, 2s are 12, and 6, 4s are, So, दोनों add किया तो, यह number इससे ज़्यादा होते हैं. 6 लिया तो, 6 तो हम लहीं ले सकते हैं. तो, 5 हम लिया तो, क्या होते हैं? देखेंगे. 148 इंट 5. 5, 8s are 4, 0. A 24. Sorry, sorry, sorry. We have to take 24 into 5. 5, 4s are 0, 2. 5, 2s are 120. So, we have to add 120 here. Sorry. We are getting 120, the multiplication of these two numbers. Now, this 120, we have to subtract in 148. So, 148 minus 120, this becomes 8. And this is 228. So, this is 28. So, multiplying by... 120, 5, 4s are 0, 2, 0, 12. 120, 6, 5, 4, Int Life. So, this is 28. So, this is 29. So, this is 29. So... And this is 29. हुँ देखो बच्चो यह बड़े वाला हो गया है अगर शिक्स ले लेंगे क्या होते है देखेंगे अगर इदर 6 लिया तो हो यह 144 हो गया है we have to take it as 6 now so 144 148 को 144 में सब्स्ट्रैक करना है 148-144 ए 4 रह गया है इदर हो गया है 4 again we have to take 24 as bigger one and 4 as smaller one as B and we have to find Q again here 4 into 20 we any number we have to multiply with 4 that that number should be equal to 24 or nearest to 24 so for me 24 a so if you multiply by 6 we will get six fours are 24 so reminder should be zero so here reminder become zero according to you kids we are getting zero as R to according to him joby place per Joe hey who should be it see a far given these two numbers so this is the HCF of 12,576 and 4,052 numbers तो बच्यों ऐसे हम उख्देएल var Controller Eucharist Lemュां यूस्ज्स कर के chcf फॉन करते हैं ещё po ऐसे अजज़ता है pad सो आईसे 4 हो गया है इसका HCF तो अब हम लोग आते हैं बच्चों यह होने के बाद इसमें एक important बात बते हैं जो हम लोग कहते हैं उसको co prime number एक concept आते हैं co prime number यह है a last concept in this section बच्चों यह co prime number का मतलब है अगर a and b दो number है अगर a and b दो number है इसका HCF if it is one just I have told for you and six दो number है a is six b is five इसका HCF है अपने पहले देख लिया it is one only so this type of numbers we are calling them as co prime numbers मलम हो गया बच्चों जो two numbers having HCF as one those numbers are calling it as co prime numbers so concept तो पूरा हो गया बच्चों इदर इदर हम जो example जो दिया उसको solve करने के लिए तीन स्टेप्स हम आपको बोल सकते हैं to become easy to solve so पहले वो नमबर दिया ता 12576 and 4052 so first when we are solving by Euclid's lemha to find the HCF first we have to take bigger one as A and smaller one as B and according to lemha we have to solve if we are not getting at the first step R is equal to zero if we are not getting R equal to zero in first step then we have to continue first step is by applying given two numbers to Euclid's lemha it's the first step and second step if the R is not zero here then the second step is we have to take bigger one in the first step bigger B and R in those two में bigger one as A means here 12576 equal to 4052 into 9 9 plus 420 जो था इसमें 0 नहीं आए गया तो पहला step था इन दोनों को lemha में अप्लाई करना R equal to not zero here then we have to take it as B as A second step B as A and R as B we have to continue this is the second step first step we have to apply in a lemha if R is not equal to zero then second step should be B as A R as B again here it is not zero then the same way we have to continue and the third step is when you are getting R equal to zero in that step B should be the HCF of given to number this is the third step so when you are getting this type of problems you have to bear in mind three steps so question use Euclid's algorithm and find the HCF of these two numbers aisa problem joh a gaya hai to aapko brain me three steps yad aana chahiye pehle wala those two given numbers we have to include include in Euclid's algorithm and in first step we are not getting R equal to zero then we have to continue to continue we have to take B value in second step B value as A and R value as B and we have to continue we have to find Q and we have to find and value R like that we have to continue when in any step if we are getting R equal to zero then the value of B in that step should be the HCF of the given two number so this is the concept and the solution for the Euclid's algorithm बच्चों अब हम सोच सकते हैं आपको real number की बारे में and Euclid's algorithm की बारे में and the method of solving of Euclid's algorithm to find the HCF जिसके बारे में आपको कोई problems कोई doubts नही हो गे होंगे तो today this much is sufficient students and tomorrow we are going to solve other problems in your chapter ओके बच्चों तो गुद्बाय all of you and we will meet tomorrow again बाइ पूस्ट लुद्वाद आपके बाई लुद्श लुद्वाद दूद्वाँ अभ उग उनुद्वाद उनुद्वाद अँआ बाई इस